हेलो दोस्तों, welcome to the vibrational channel. अगर आपके साथ कोई ऐसा रहता है जो पॉजिटिव नहीं है, बहुत ही नेगेटिव पर्सन है, या कोई भी पर्टिकुलर चीज से लेकर वो नेगेटिव है और आप चाहते हो कि नहीं मुझे पॉजिटिव होना जरूरी है, और आप फोर्स करते रहते हो, पुश करते रहते हो, आप चाहते हो कि वो पर्सन भी पॉजिटिव होए, आपकी बात समझे और आपका, आपके ख्यालात मैच हो, आप चाहते हो कि आप उनको समझा पाओ कि भैया लॉ ऑफ अट्रैक्शन के लिए पॉजिटिव होना बहुत जरूरी है। अब क्या हो रहा है, आप बोलते हो कि पॉजिटिव होना जरूरी है और वो पर्सन नेगेटिव होते हुए जा रहे हैं। बट अभी यहां पर क्या हो रहा है, आपका ये पॉजिटिव होना तो अच्छा है, बट जब भी कभी आप सोचते हो कि अरे भैया लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करेगा क्योंकि वो पर्सन नेगेटिव सोच रहा है, तो पर्टिकुलरली आप किसको एनर्जी दे रहे हो, आप इसको एनर्जी दे रहे हो, बट नाम आ रहा है इसका। आप बोल रहे हो कि मैं पॉजिटिव हूं, बट आपके ख्यालात हैं, आप ये सोचते हो कि मेरे आसपास जो लोग रहते हैं, मेरे घर बार में जो लोग रहते हैं, जिस एनवायरनमेंट में मैं रहता हूं, वो लोग नेगेटिव हैं, उनका कन्वर्ट होना जरूरी है। वो लोग जब तक खत्म नहीं होते, जब तक कन्वर्ट नहीं होते, तब तक ये चीज चेंज नहीं होगी। वही एक तरीके से अगर आप देखो, अगर कोई, कोई चाहता है किसी की लाइफ में वर्ल्ड पीस आए, तो अगर आप ये सोचते हो कि उन लोगों का ठीक होना जरूरी है तब जाके इस वर्ल्ड में चीज चेंज होगी, उन लोगों को चेंज करना जरूरी है तब जाके चीजें चेंज होगी, तो कभी भी चेंज नहीं होने वाली चीजें। अपने आप को वो चीज चेंज करना जरूरी है। और अगर आप बोलते हो कि आप पॉजिटिव हो तो पॉजिटिव पे ध्यान दो, अगर आपका नेगेटिव पे ध्यान गया तो वो नेगेटिव ही रिजल्ट आएगा। तो अगर आप ये सोचते हो कि आपके साथ जो लोग रहने वाले हैं वो नेगेटिव हैं और उनके कारण आपकी लाइफ में मैनिफेस्टेशन नहीं आ रहा, तो ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि आपने अपना ध्यान उस पर्सन पे बहुत ज़्यादा डाल रखा है। एक चीज़ ये। अब दूसरी चीज़, काम कैसे करता है? ऐसे कैसे हो सकता है कि अगर मेरी वाइफ चाहती है कि हमारे फॉर एग्जाम्पल हमारी लाइफ में एक घर आए, घर मैनिफेस्ट हो, और मैं सोचता हूं कि घर मैनिफेस्ट नहीं होना चाहिए, तो कैसे काम करेगा? किसकी, किसकी बात सुनेगा यूनिवर्स? तो अब ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट पे आ जाते हैं हम, और उसको समझने के लिए हम थोड़ा बहुत पीछे जाते हैं, थोड़ी बहुत मेटाफिजिक्स समझते हैं। टाइम नाम की कोई चीज नहीं है, ये मैं इस चैनल पे बता चुका हूं बहुत बार, और ये टाइम वाला जो टॉपिक है मैं हर एक वीडियो में घुसा घुसा के भरता हूं, क्योंकि टाइम एक ऐसी चीज है जो लोगों के समझ से बाहर है। इनफैक्ट हम उसको बिल्कुल ढंग से समझ ही नहीं सकते, क्योंकि हम जब तक टाइम में हैं हम टाइम के बाहर सोच नहीं सकते। तो हम कंसेप्चुअली जानते हैं बट एक्सपीरियंशियली नहीं जानते। हम जानते हैं कि टाइम एक इल्यूजन है, टाइम रियल नहीं है, बट जब भी मैं कभी बोलता हूं, जब भी कभी मैं ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं, वर्ड्स कम पड़ जाते हैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि मैं एक्सप्लेन भी कर रहा हूं, हमारे इस एक्सपीरियंस में कर रहा हूं जहां पर टाइम में रह रहे हैं हम। तो एनीवे, टाइम जानते हो आप असली नहीं है। अब जब टाइम असली नहीं है तो आपकी ये जो लाइफ है वो जो पास्ट था उसमें से जिसको आपने एनर्जी दी है वो आपका पास्ट है। अब मैं समझाऊंगा इसका मतलब क्या होता है। और जिसको आप एनर्जी दोगे वो आपका फ्यूचर है। अब क्या हो रहा है यहां पर देखो, जैसे ही आप सोचते हो कि आपकी लाइफ में आपके पास एक हाउस आना चाहिए, तो आप उस पैरेलल यूनिवर्स में, उस पैरेलल रियलिटी को क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। पर अगर आप सोचते हो कि आपके घर, आपके पास घर मैनिफेस्ट नहीं होना चाहिए, तो एक और पैरेलल रियलिटी क्रिएट हो रही है आपके उसी टाइम कहने पर कि घर नहीं होगा। और अगर आप चाहते हो कि एक बंगला हो तो उसकी एक अलग रियलिटी होगी। अगर आप चाहते हो आपका एक फ्लैट हो, उसकी अलग रियलिटी होगी। ऐसे करके अलग-अलग जो जो पॉसिबिलिटीज हम सोच सकते हैं वो सब कुछ एग्जिस्ट करता है इस मोमेंट पे। इस मोमेंट पे जिसको आप एनर्जी दोगे वही चीज आपकी लाइफ में आएगी। अब इसका मतलब यह है कि जो लाइफ आप जी रहे हो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये जानना, जो लाइफ आप जी रहे हो वो आप अपने पर्सपेक्टिव से जी रहे हो। अगर मैं बोलता हूं कि आ, लगान बहुत अच्छी मूवी थी और कोई पर्सन बोलता है लगान बहुत ही बेकार मूवी थी, वो दोनों का नजरिया अलग इसलिए है क्योंकि दोनों ने अपनी जो लाइफ जो जी है अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जी है, उनका अलग-अलग नजरिया है। अब इसका मतलब यह है कि लगान ना तो अच्छी मूवी है ना तो खराब मूवी है, वो तो सिंपल एक मूवी है, हम उस पे लेबल लगा रहे हैं। तो जो भी हम जी रहे हैं हम अपने पर्सपेक्टिव से जी रहे हैं। तो इस नाव में खड़े होकर अगर आप बोलते हो कि आपके पास घर आना चाहिए तो आप अपनी एक रियलिटी क्रिएट कर रहे हो। दूसरा पर्सन जो आपके साथ रहता है अगर वो चाहता है कि आपके पास फ्लैट हो तो वो फ्लैट वाली भी रियलिटी क्रिएट हो रही है उस पर्सन की लाइफ में, और वो आप कभी भी नहीं जान पाओगे कि उस पर्सन की लाइफ में क्या चल रहा है। तो उसका मतलब ये है कि जो लोग आपके आसपास हैं, इनफैक्ट मैं भी अगर मैं आपको ये मैसेज दे रहा हूं तो ये मैसेज आपके सामने आ रहा है। कैसे आ रहा है?
आपने खुद उसको क्रिएट किया। इसलिए हम बोलते हैं यू आर क्रिएटर्स. हम क्रिएटर इसलिए हैं क्योंकि हमने वो अपनी पैरेलल रियलिटी क्रिएट की है। अब इसका मतलब ये है कि जो जो हमारी लाइफ में हैं हमारे लोग, वो सब कुछ दूसरी रियलिटी में भी है। इसका मतलब कि आप एक रियलिटी में यहां पर खड़े होकर आपके पास फ्लैट है, एक रियलिटी में खड़े होकर आपके पास एक बंगला है, ऐसे करके अलग-अलग रियलिटीज में हर कोई है। अगर आपका हस्बैंड चाहता है, अगर आपका कोई भी पार्टनर चाहता है कि आपके पास एक फ्लैट होना चाहिए, तो आप यहां पर होंगे और आपका हस्बैंड भी यहां पर होगा, आप दोनों एक घर में रह रहे होंगे, बट उसके बारे में आपको कभी पता नहीं चलेगा क्योंकि आपने तो ये मैनिफेस्ट किया। तो ये क्वेश्चन एक्चुअली आया था एक पर्सन के थ्रू जिन्होंने पूछा था कि अगर उनकी लाइफ में वो चाहते हैं कि मैनिफेस्ट करना, मनी मैनिफेस्ट करना, और उनके पार्टनर बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं कि मनी मैनिफेस्ट नहीं होगा, तो कोई बात नहीं, जब तक आप जितना आप कोशिश करोगे, जितना आप एक पर्सन को फोर्स करने की कोशिश करोगे कि नहीं तुमको चेंज होना ज़रूरी है तभी लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा मेरे लिए, उतना ही लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपके अगेंस्ट में जाएगा। क्योंकि जितना आप फोर्स डाल रहे हो एक पर्सन पे, उतना ही वो उल्टा भागते हैं। आपने देख रखा होगा, अगर आप किसी, किसी पर्सन को पसंद करते हैं, पहली बार जब आपका कोई रिलेशनशिप हुआ होगा और अगर आप किसी को बोलते हैं कि आप किसी को पसंद करते हैं, तो वो उतना ही दूर जाते हैं आपसे। वो ऐसे ही काम करता है पूरा का पूरा रिलेशनशिप। जितना आप पैसे के पीछे भागोगे उतना ही पैसा आपसे भी पीछे भागेगा। काम आपको ये करना है कि आपको जो मैनिफेस्ट करना है वो आप खुद करिए और वो पर्सन का वर्जन आपके रियलिटी में आ जाएगा। वो पर्सन का वर्जन आपके रियलिटी में आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि हमारी लाइफ में जो लोग हैं वो सब कुछ एक इल्यूजन है, जिस इसलिए हम बोलते हैं सब कुछ मोह माया है, क्योंकि हम एक रियलिटी में नहीं रह रहे, हम एक इल्यूजन में रह रहे हैं। और उस इल्यूजन में हर एक पर्सन के बहुत सारे वर्जन्स हैं और वो एक वर्जन अलग-अलग पैरेलल रियलिटीज़ में रह रहे हैं। अब ये थोड़ा बहुत टेक्निकल हो सकता है समझने के लिए, लोग शायद इस पर विश्वास नहीं करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे, बट ये साइंटिफिकली प्रूवन है। एक, अ, श्रोडिंगर एक्सपेरिमेंट किया था बहुत सालों पहले और उसके बाद बहुत सारी थियरीज आ चुकी है मैनी वर्ल्ड्स थियरी पे कि एक हम सिर्फ एक वर्ल्ड में नहीं रह रहे, बहुत सारे तरह तरह बहुत तरह के अर्थ्स हैं। एक अर्थ है जहां पर बिल्कुल पीसफुलनेस है, एक अर्थ है जहां पर बिल्कुल बर्बादी हो चुकी है, एक अर्थ है जहां पर पानी नहीं है। ऐसे करके जो आप सोच सकते हो वो आप क्रिएट कर रहे हो। तो इसलिए हम बोलते हैं कि यू आर क्रिएटर, जिसको आप एनर्जी दोगे वो चीज़ क्रिएट होगी। तो इसलिए मैनिफेस्टेशन बहुत ईजी भी है और डिफिकल्ट भी है। ईजी इसलिए है कि जो कुछ आप सोच सकते हो वो आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, क्योंकि आप एक क्रिएटर हो। जो गॉड है, जो वननेस है, वो वननेस आपके अंदर है, आंसर्स बाहर नहीं अंदर है। डिफिकल्ट इसलिए है क्योंकि हम एक इल्यूजन वाले वर्ल्ड में रह रहे हैं जहां पर सब चीजें रियल लगती है। मैं अभी किसी से बात कर रहा हूं, मैं ये कैमरा पे बात कर रहा हूं, बट मैं जानता हूं लोग ये वीडियो देखने वाले हैं और मैं ये सोच रहा हूं कि मेरे साथ ही हैं, मेरे रियलिटी में ही हैं ये लोग जो वीडियो देख रहे हैं, बट अभी तो हैं, इस मोमेंट पे तो हैं, इस नाव में हैं, अब चेंज हो गए, अब कहीं दूसरे चले गए, अब कहीं दूसरे चले गए, अब कहीं दूसरे चले गए, ऐसे करके स्प्लिट होते रहते हैं, ऐसे करके पूरी की पूरी पैरेलल रियलिटीज क्रिएट होती रहती है। इसलिए, इसलिए बोलते हैं कि जितना आप क्रिएट करते हो, यू आर क्रिएटर्स, और ये यूनिवर्स हमेशा एक्सपैंड होता रहता है। अब वैसे ही माइक्रो लेवल पे भी हम चलते हैं, ये डीप ब्रेथ अंदर जा रही है और एक टाइम ऐसा आएगा ये सब कुछ कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, बाहर सांस बाहर, जिस तरीके से हम सांस अंदर बाहर करते हैं वैसे ही ये यूनिवर्स काम करता है, एक्सपैंड हो रहा है और एक टाइम पे रिलैक्स भी हो रहा है, काफ़ी सारी रियलिटीज बंद भी हो रही है पास्ट वाली, ऐसे करके चलता है ये यूनिवर्स। बट सिंपली चीज़ ये है कि आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है इन सब चीज़ों के लिए, आपको तो सिर्फ इतना ध्यान देने ज़रूरी है, ज़रूरी है कि आप क्या चाहते हो, आपका, आपका डिज़ायर कहाँ है, आपकी एनर्जीज कहाँ जा रही है, उन पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। सो, दोस्तों, अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं, कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए और मैं उनको आंसर करने की कोशिश करूंगा। अगर आप चाहते हो कि मैं इसको और एक्सप्लेन करूं तो मैं आने, आने वाले टाइम पे मैं इसको और ढंग से एक्सप्लेन करूंगा और उसमें बताऊंगा कि कैसे इस, ये सोल आता है इस रियलिटी में और कैसे पैरेलल रियलिटीज चालू हो जाती है इस एक सोल के आने पे। यहाँ पर धीरे धीरे करके ये वर्ल्ड एक्सपैंड होता रहता है। इसको मैं बहुत ढंग से एक्सप्लेन करूँगा आने वाले वीडियोस में। पर मेरी एक गुजारिश है आप लोगों से कि अगर आपको ये कंटेंट समझ आता है, पसंद आता है, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, थम्स अप बटन दबाइए और कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए। मे-, मेरे को जानना बहुत अच्छा लगता है आप लोगों से कि क्या आपको पसंद आ रहा है, क्या आपको पसंद नहीं आ रहा, क्या क्वेश्चंस हैं। मेरे को इससे ये भी पता चलता है कि आपका माइंडसेट कहाँ है, कौन सी चीज़ें आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो, किस रीज़न से आप ये वीडियोस देख रहे हो, कौन सी चीज़ है जो आपकी लाइफ में आपको लगता है मिसिंग है, वो अगर आप शेयर करेंगे तो मुझे एक अच्छा आइडिया होगा कि मैं आने वाले टाइम पे कैसा कंटेंट क्रिएट करूं। सो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। Thank you very much.